हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड आज हमें लेडिस थमबाली सॉक्स बनाएंगे यह छे साथ नंबर पॉंग के लिए अगर इससे बड़ा छोटा बनाना है तो फंदे कम्या ज्यादा कर लेजिए यह फ्रेंड मैंने दस नंबर की सलाई से बनाया और यहां पर म पारियां उल्टी उल्टी बना रखी है अब इसके बाद हम 20 फंदे इस साइड छोड़ेंगे 20 इदर और बीच के 14 फंदों पर फंदे बढ़ाएंगे तो देखिए किस तरह से करेंगे पहले 20 फंदे हम उल्टे बना लेते हैं दो तीन चार पान छे साथ आठ नो दस ग्यार 12 13 14 15 16 17 18 19 और 20 अब हम दागा पीछे करके एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे एक दो और तीन यह चोड़ा बार बनाएंगे एक दो तीन चोड़ा बार बना लेते हुए उसके बाद 20 फंदे हम यहां पर उल्टे बनाएंगे और उल्टी श्लाइप पूरी उल्टी बनाएंगे फिर हम सीधी साइड से डिजाइन बनाएंगे अब देखिए फ्रेंट, सीधी साइड पर आगे हमारे, यहाँ पर हमारे पास 82 फंदे होगे, जो हमने 14 फंदों पर 3 फंदे बनाए थे, तो इसके साथ हमारे पास 82 फंदे होगे, अब इन 82 फंदों को देखिए, हम किस तरह से बनाएंगे, यह 2 फंदे हमारे, उल्टे, 3 सीध दो, तीन सीधे, दो उल्टे, इस तरह से पूरी स्लाई हम कम्प्लेट कर देंगे, तीन सीधे दो उल्टे का, और उल्टे साइड से भी, जो हमारे उल्टे हैं, उनको हम उल्टा बनाएंगे, जो सीधे हैं, उनको सीधा बनाएंगे, तो यह पूरी स्लाई में बना लेती हूं अब देखिए फ्राइंड ए दो फंदे मारे उल्टे तो यहां से हम इन दोनों को सीधा बनाएंगे उल्टी स्लाई पे तीन उल्टे एक दो तीन इसी तरह से हर एक स्लाई हमारी ऐसे ही बनेगी जो उल्टी साइड से बनाएंगे हम तो तीन फंदे उल्टे दो सीधे तो यह मैं पूरा बना लेते हूं, पूरी स्लाइसी तरह से दोल्टे, तीन सीधे, दोल्टे, तीन सीधे, अब देखिए फ्रेंट, सीधी साइड पे आगे हम, यह देखिए तीन सीधे, दोल्टे, अब यह पूरी स्लाइसी साइड पे उल्टी बनेंगे, तो देखिए किस तर पांच फंदे बनाएंगे इस तरह से यहां नीचे से हम इस तरह से धागल पेट के एक दो तेन चार और पांच अब यह जो पहला फंदा यहां दिख रहा है दिखिए प्रेंड यह जो एदिखिए इसको हम इस तरह से सीधा कर देंगे दो फंदे फिर उल्टे और यह तीन सीधे हैं इन तीन पे हम फिर पांच फंदे इस तरह से बना देंगे दो तीन चार और यह पांच और यह देखिए यहां हराम से दिखता है इसको इस तरह से पल लट देंगे दो फंदे फिर उल्टे थिन फंदे के पांच फंदे बना देंगे इस तरह से पूरी बना देंगे लाज तक और फिर उल्टी सलाई पिर बताते हूं मैं हमने किस तरह से बनाने है ? इसको ऐसे करके पलटना है दो फंदे उल्टे तो इसे में बना लेते हूं फिर दिखाते हूं आगे अब उल्टी पे देखें फ्रेंड कैसे बनाने हैं दो फंदे हमारे यहां से सीधे बनेंगे धागा आगे करेंगे और यह जो हमने फंदा पलट के पीछे से आगे लाए थे इसको हम सिंगल बनाएंगे उल्टा और इन चार फंदों के दो दो के एक कर देंगे देखें इस तरह से फिर से अमारे पास तीन ही फंदे बचगे दागा पीछे करा दो फंदे सीधे एक जो सिंगल फंदा है इसको इसी तरह से बनाएंगे आगे वाले दो-दो का एक बना देंगे पूरी श्राई इसी तरह से बना देंगे उल्टे साइड से इसी तरह से चार-चार स्लाईओं का इज़ाइन फिर से हम बैसे इज़ाइन बनाएंगे अब तीन फंदे सीधे दो उल्टे तीन सीधे दो उल्टे दो स्लाइया हम इसी तरह से बिल्कुल प्लेन मनाएंगे और दो स्लाइयों पर फिर डिजाइन बनता है चार स्लाइयों का डिजाइन है तो एक बर फिर बता दूंगे मैं आपको अगला डिजाइन किस त तो यह को यह मैं बना लेते हूं पूरी स्लाइब फिर दिखाते हूँ आगे my अब देखिया फ्रेंट फिर से हमने डिजाइन स्टाट करना दो आईने एक उल्टी एक सीधी लगा लिए दो फंदे उल्टे तीन सीधे दो उल्टे तीन सीधे अब दूसरा डिजाइन स्टार्ट करेंगे हम फिर से वैसे ही पूरी सलाई उल्टी बनेंगे सीधी साइड पे तीन फंदों के पांच फंदे बनाएंगे हम एक दो तीन चार और यह उबरा हुआ जो है उपर इसको इधर लेके सीधा करतेंगे दो फंदे फिर रोल्टे तीन फंदों पर फिर पांच फंदे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और इसको फिर इधर लेके आएंगे तो इसी तरह से हम पूरी सलाई बना देंगे चार-चार सलाईयों का इडिजाइन बनाते जाएंगे और इडिजाइन हमारा बनता जाएगा तो यहाँ एक, दो, तीन, चार, पांच पांच डिजाइन बनाये हैं मैंने 5 बना लिए आगे मैं बाद में बताते हूं फिर 5 डिजाइन बनाने के बाद फिर हम अंगूठे बनाएंगे अब फ्रेंट देखिए 5 डिजाइन बना लिए मैंने 1 2 3 4 और ये 5 अब इसके बादे देखिए 41 फंदें हमने इस स्लाई पे ले ली हैं खोपोट्टेवं इस साइड तो अब ही होट्टेवन फंद हो को एम साथ धारिया बनाएंगा लग लग दोन साइड ऑस तरा से छोग कि एक गगरिया हमारी बन गगरें दूसरी यब बनेंगी case डूस तरा से हमने उल्टा उल्टा दोनों साइट से उलटा ही बनाना है इसको और साथ धरियां कंप्लेट करने के बाद फिर कूं पंद बंद कर देंगे और यह मैं बना लेते हूं, दोनों साइट साथ साथ धरियां उसके बाद फिर आपको सीलना बताऊंगे किस तरह से सीलेंगे कोूं उल्टा उल्टा ही बनेंगा यह दोनों साइड से अब देखिए फ्रेंट छेचे धरियां साथ साथ धरियां बनाने के बाद मैंने इनको बंद कर लिया एक फंदर बनाया और पीछे वाला उसके उपर से उतार दिया अब इसके बाद हम इसको सी लेंगे तो सीधी साइड अंदर के साइड करेंगे उल्टी यह देखिए बाहर के साइड यह हमारी उल्टी साइड है और यह अंदर सीधी साइड है तो यहां से यहां तक सीड़ लेते हैं पहले इस तरह से यह नीचे तक सील लेते हूं ऐसी तरह से फिर उसके आगे सी लेंगे हम पहले यह नीचे तक सील लेते हूं अब आगे देखिए फ्रेंड यहां से लेके 10 पंदे पीछे तक इतना इसको सील लेंगे हम इतना खुला छोड़ेंगे देखिए तो यहां तक सील लेते हूं ऐसी तरह से अब देखिए फ्रेंड यहां तक सीलने के बाद एक साइड से हम धागा उपर लेके जाएंगे इस तरह से और फिर इसको इस तरह से पकड़ेंगे और यहां से लेके एक कोने से दूसरे कोने तक इसको सीलते जाएंगे इस तरह से बहुत ही सुन्दर सॉक्स बनते हैं और बहुत ही जीए बनाने में भी बहुत जल्दी बन जाती हैं इस तरह से इस ने बहुत हैं और यहां से धागा काट देंगे और अब कर देखांगे और अब कि इंधिकी कि सूंदे कि अच्छी सोक्स होती है इसके फाओं पे अच्छी से बैठ यह बढ़ता है उनके लिए बेस्ट एygं परेंड आप मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को, थेंक यू